साथियों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मैं dilip sain आप सभी का informative classes में एक बार तहे दिल से फिर से स्वागत करता हूं। आप सभी को बता दूं कि आप सभी को PTET 2022 upward movement result और आपको 4th list का बेसब्री से इंतजार है। और साइट पे दिखाया जा रहा है कि अपरिहार्य कारणों से आपकी लिस्ट है वो जारी नहीं की जा रही है। तो क्या आज शाम का जो समय आपको दिया गया है वो समय लिस्ट जारी कर दी जाएगी या उस समय पर आपकी लिस्ट जारी नहीं होगी? देखिए, अगर आपको सबसे पहले तो ये बता देता हूं कि आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जैसे ही आपकी अलॉटमेंट की लिस्ट जारी की जाए तो आप लोगों को उसकी सूचना मिल जाए। अभी देखिए, मैं आपको ये बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार से आपकी अलॉटमेंट लिस्ट निकाल सकते हैं। जैसे ही आपकी अलॉटमेंट लिस्ट आए तो आपको किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर PTET 2022 लिखना है और उसके बाद में जैसे ही आप सर्च करोगे, यहाँ पर लिख करके मैंने यहाँ पर ये लिख दिया है और यहाँ पर आप सर्च का बटन दबाओगे तो सबसे पहले आपके पास में ये लिंक ओपन हो जाएगा। इस लिंक पर आपको क्लिक करना है और जैसे ही ये लिंक ओपन होता है तो आपको यहाँ पर ये डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर आपको अभी तक यही कारण दिखाया जा रहा है कि आपकी लिस्ट है वो आज साय को प्रकाशित की जाएगी। आज साय यानी अब आज साय क्या मान रहे हैं, साय का समय आपको पता है 6 से 7 बजे के बीच में होता है, जो कि आपका हो चुका है। और मैं आपको बताऊं, अगर मेरे हिसाब से आपकी लिस्ट है वो आज जारी होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि कल का आपका समय था और कल के तो साथियों आपको क्या है कि यहाँ पर आज साय को जारी हो जानी चाहिए। अगर जारी आज हो जाती है तो उसकी सूचना भी आपको मैं तुरंत उपलब्ध करवा दूंगा। लेकिन मैंने आपको यह बताया है कि आपको किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक कर देना है। देखिए यहाँ पर आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पर क्लिक करते ही क्या होगा, आपके पास में यहाँ पर बहुत सारे लिंक आ जाएंगे। यहाँ पर ये सारे लिंक आ रहे हैं, तो इस लिंक में से आपको एक लिंक मिलेगा कि आप अलॉटमेंट रिजल्ट या अलॉटमेंट रिजल्ट या अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट या फिर अलॉटमेंट लिस्ट कैसे निकालें, ऐसा एक लिंक यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो आपको बता दूं, जैसे ही आपकी यहाँ पर वो लिस्ट आ जाएगी तो इस लिंक पे आपको क्लिक करना है और जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको ऐसा देखिए एक यहाँ पर छोटा सा फॉर्म मिलेगा। इस फॉर्म में आपको वहां पर क्या करना पड़ेगा, वहां पर आपको आपका काउंसलिंग आईडी बनना होगा, counselling ID, date of birth और आपका रोल नंबर वहां पर आपको भरना होगा। इसके बाद में एक आपका चालान मोड आएगा। तो चालान मोड आप किससे करोगे, ई मित्र से करोगे या बैंक से करोगे, वो सारी जानकारी आपको वहां पर मिल जाएगी। इसलिए आप सभी को बता दूं साथियों, इसी प्रकार से आप अपना स्वयं का अलॉटमेंट लेटर निकाल सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर आपको तीन से चार डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने पड़ेंगे। वो डॉक्यूमेंट्स भी मैं आपको बता दूंगा किस प्रकार से डॉक्यूमेंट्स वो आपको अपलोड करने हैं। आप मेरे को कोई भी एक स्टूडेंट्स अपना रोल नंबर, अपनी काउंसलिंग आईडी और अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल सकता है व्हाट्सअप नंबर पे, और व्हाट्सअप नंबर मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन पे उपलब्ध करवा देता हूँ। इसी व्हाट्सअप नंबर पे आप मेरे से कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है तो। इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका कॉल रिसीव नहीं किया जा रहा है तो आप बार-बार कॉल ना करें, जैसे ही समय मिलेगा आपको वापस कॉल बैक कर लिया जाएगा। इतना मैं आप लोगों के लिए कर सकता हूं, तो आप लोगों का इतना फर्ज बनता है कि आप लोग चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। जहां तक आपकी बीएड कंप्लीट होगी तब तक आपके साथ में रहूंगा। बीएड की इंटर्नशिप, बीएड की डायरियां और बीएड की फीस जो आपकी होती है वो, और आपकी जो आपको स्कॉलरशिप मिलती है वो, उसकी सारी जानकारी भी साथियों आपको उपलब्ध करवाने वाला हूं।